हेलो गाइज मैं निर्मल आप सभी का कंप्पूटर लोजी में स्वागत करता हूँ आज का मेरा टॉपिक है Microsoft Word में हम नंबरिंग कैसे अपलाई करते हैं आईए शुरू करते हैं For example मैं कुछ टाइप करता हूँ अब मुझे यहां नंबरिंग अपलाई करना है तो हम होम टैप पे जाके हमारे पास paragraph फॉर्मेटिंग वाले ब्लॉक में देखो पर नंबरिंग शो करता है ठीक है नंबरिंग बुलेट सारे शेकंड नंबर का है नंबरिंग हूँ ह्यां यहां पैड नंबरिंग और नंबरींगए यहां पे डिफ्रेंट केटेकरी की नंबरिंग है आप छीब नोता है और नंवर penguin लाईब्रेग प्रक्राइब करना है दुबारा से एंटर की प्रस कर दो या बैकिस के इस की भी प्रस कर सकते हो तो आपको completely अगर सारा रिमूब करनी है numbering सब्सक्राइब आपने 123 दिखाई दे रहा है इसको रिमूब करना है तो select करके आप same process है इस पर click करके यहाँ पर option आएगा none numbering library के नीचे है none, none मतलब नहीं आपको जो भी चीज हटानी है आप none पर click करते हो अगर दुबारा से कुछ other format पर लेना है ले सकते हैं इसको दूसरे तरीके से भी apply कर सकते हो मांडू करता हूँ यहाँ से right click करोगे option आ रहा है देखो bullet के नीचे मतलब यह feature so कर रहा है क्या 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 ऐसे apply हमने numbering apply करने है तो numbering हमने simple series में ले लिया अब हम कुछ advanced numbering लेना चाहते हैं हम अपने accordingly कुछ set करना चाहते हैं तो यहाँ पर जाएंगे हम then define देखो numbering library के नीचे last से first में दिखा रहा है define new number format इस पर click करेंगे अब आपको number format कुन सा चीए number का style जो भी चीए आपको alphabet में चीए या इस type से चीए बहुत different type के format आते हैं अलग-अलग दिखाई दे रहा देखो जिस type में भी चीए आप उस type से select कर सकते हो और then आप इन पर color भी कर सकते हो font पे click करोगे फॉंट पे click करोगे जो भी आपने font select करना है font का color select कर सकते हो यहां से font select कर सकते हो ओके और font का style भी select हो जाएगा आप कोई भी font select कीजिये जैसे है मैंने कर लिया Arial और इसको font style क्या देना है मैंने इसको bold कर दिया थोड़ा dark का आएगा अगर italic करोगे तो हलका सा तिर्शा दिखाई देगा bold italic करोगे तो size क्या रखना है size भी set कर सकते हो मैंने 16 या 18 कर दिया अब font का color क्या देना है इसके साथ साथ में अब underline भी ले सकते हो underline मैंने ले लिया double वाली इस पर कून सा color करना है means अब अपने accordingly formatting कर सकते हैं देखो इस तरीके से दिखेगा numbering OK कर दो then OK अपने तरीके से आप कुछ भी add कर सकते हो अब जैसे आप enter की प्रस करोगे इसी format पर स्टार्ट होगा देखिए ठीक है आप इस तरीके से अलग-अलग numbering ले सकते हो और उन में आप अपने accordingly color कर सकते हो numbering में और underline दे सकते हो size छोटा बड़ा कर सकते हो हटाना है same select करो अगर particular हटाना है तो enter की प्रस कर लो अगर आपने completely remove करना है तो select करके then यहाँ पर numbering वाले format पर जाओ या right click भी कर सकते हो right click करके और then numbering यहाँ से none कर दो अब मेरे मन में एक question है suppose करो मैंने 123 लिया है यहाँ से मैंने अभी मेरा style format में दिखा रहा है अब question है कि मैंने enter की प्रस किया मैंने again enter की प्रस किया हट गया अब मैं कुछ यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ जैसे मैंने line type कर ली फिर enter की प्रस किया अब मैं देखो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर जो series बनी है मेरी 123456 वाला उसी के नीचे अगर मैं second अगर line पर लेता हूँ तो 7 आए लेकिन अगर मैं यहाँ से numbering select करूंगा मैंने यहाँ से numbering select किया तो यहाँ पर 1 आ रहा है देखो 1 आ रहा है यहाँ पर भी 1 आ रहा है मैं जो भी ले लहाँ 1 आ रहा है लेकिन मैं चाहता हूँ कि मेरे को 6 के बाद 7 दिखाई दे बहुत ही important logic है please इसको proper देखिए मैंने इस पर किलिक किया आप मैं चाहता हूँ इसके बाद 6 के बाद क्या दिखाई दे 7 दिखाई दे मैं क्या करूंगा यहीं पर लाइबरेरी ओपन करूंगा number library सब से नीचे option आ रहा है देखो set numbering value आप numbering value पूट अप कर सकते हो अपने accordingly मैंने put up set numbering value पर किलिक किया और मैंने यहां से start new list अगर new list अगर continuously करना चाहते हो previous list के accordingly continue किलिक कर दो continue from previous list यहां से advance value और अगर आप कुछ भी put up करना चाहते हो यहां पर put up कर सकते हो जैसे suppose करो मैं start new list से भी कर सकता हूँ मैं अगर start new list कर दूँगा तो यहां पर नई list आ जाएगी लेकिन मैं अगर इसके accordingly करता हूँ मैंने start new list कर दिया मैंने यहां पर save and type कर दिया then ok अब देखो फिर enter की type करो कुछ भी enter अब उसी series महारा पिर भी as list के accordingly मतलब new list से जाकर के आप ले सकते हूँ again enter की मतलब मैंने बीट में जब line type की थी मैं दुबारा आपको करके बता रहा हूँ मैंने देखो यह line type की थी अगर उसके बाद में बुलेट से लूँगा तो यह series में नहीं आते हैं बिल्कुल 0 से शुरू करेंगे 1st से देखो यह 1st दिखा रहा है 1st 2nd 3rd दिखा रहा है ओके लेकिन अगर मुझे यह चीज सेट करनी है तो नंबर लाइबरेरी पे जाके सबसे लास्ट वन ओप्शन सेट नंबर वैल्यू और यहां से start new list यह भी एक feature है लेकिन मैं normally start new list से करके दिखा रहा हूँ यहां पर 13 के बाद 14 से शुरू करना है 14 टाइब कर दो देखिए अब आपकी series बाइज है आप चेक कर सकते हो numbering में यहां से 1,2,3,4,6 फिर मैंने line type किया उसके बाद 7,8,9,10,11,12,13 फिर मैंने gap किया line type किया फिर 14,15 ओके अगर आप completely हटाना चाहते हो क्या करोगे then select करोगे और यहां पर numbering या numbering पर जा सकते हो या right click करके भी कर सकते हो right click करोगे then numbering यहां से none कर दो जैसे ही none करोगे completely remove हो जाएग तो please यह feature use कीजिए आपके लिए बहुत ही useful है आप किसी भी office work में job करते हो तो वहां पर हमें numbering लेने परते हैं तो यह official work के लिए बहुत ही useful feature है thank you